हरियाणा मुख्यमंत्री को नैतिकता के आधार पर अपने पद से इस्तीफा दे देना चाहिए, panchkula में कहा हरियाणा पूर्व डिप्टी सीएम चंद्रमोहन ने। हरियाणा के पूर्व डिप्टी सीएम एवं कालका हलके से चार बार विधायक रहे चंद्रमोहन ने शनिवार को कहा कि मनोहर लाल खट्टर मुख्यमंत्री को हरियाणा का सीएम बने रहने का कोई हक नहीं है और उन्हें नैतिकता के आधार पर अपने पद से इस्तीफा दे देना चाहिए। हरियाणा पूर्व डिप्टी सीएम चंद्रमोहन ने कहा कि उन्नीस सौ छियासठ में हरियाणा बना और इस हरियाणा की कई पार्टियों की सरकार बनी, वह अलग अलग मुख्यमंत्री बने, लेकिन किसी भी मुख्यमंत्री ने अपने राज्य की जनता की सुरक्षा के लिए ऐसा बयान नहीं दिया कि वो प्रदेश के हर आदमी की सुरक्षा नहीं कर सकते। पूर्व मुख्यमंत्री भजनलाल के बेटे और ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के सदस्य चंद्रमोहन ने कहा कि वर्तमान बीजेपी जेजेपी गठबंधन के सीएम मनोहर लाल ने संवैधानिक पद पर बैठ संविधान की धज्जियाँ उड़ा दी हैं, जबकि देश का संविधान हर नागरिक की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए राज्य सरकारों को बाध्य करता है, लेकिन बीजेपी के इस सरकार ने प्रदेश के पौने तीन करोड़ लोगों में यह बयान देकर हर आदमी की सुरक्षा नहीं कर सकते, भय जैसा माहौल जनता में पैदा कर दिया है। हालाँकि नूंह की घटना के बाद हरियाणा में माहौल संवेदनशील बना हुआ है और ऐसे में संविधान की शपथ लेकर मुख्यमंत्री पद पर बैठे मुख्यमंत्री ने संविधान की धज्जियाँ उड़ाई, बल्कि लोगों ने में आज सरकार के प्रति अविश्वास पैदा हो गया है। हरियाणा पूर्व डिप्टी सीएम चंद्रमोहन ने कहा कि सीएम ने जब प्रदेश के कई जिला में धारा एक सौ चौवालीस लगी हुई है, बल्कि जनता में आक्रोश है, ऐसे में सीएम को यह बयान देशद्रोहियों को संरक्षण देगा। पूर्व डिप्टी सीएम चंद्रमोहन ने हरियाणा के राज्यपाल जो प्रदेश में संविधान के मुखिया हैं, उन्हें तुरंत सीएम को अपने पद से बर्खास्त करना के लिए गुजारिश की है। उन्होंने कहा कि वो इस बारे में देश राज्यपाल को भी मिलेंगे। उन्होंने कहा कि आज सीएम के बयान से आम जनमानस में भय का माहौल है और।